जैहिन दोस्तों मैप से एक्तिवारी आप सभी का एक बार फिर से अपने नए वीडियो में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बड़े-बड़े पावर प्लांटों में विजली कैसे बनती है और कैसे तयार की जाती है और कौन-कौन सी प्रोसेस होती है तो चलिए बिना टाइम विष्ट के वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों जो बड़े बड़े पावर ब्लांट होते हैं वो एक बहुत बड़ा यूनिट होता है लगभग 3-4 किलो मेटर के एरिया में फैला हुआ होता है जिसमें बहुत सारे खंड होते हैं तो इस वीडियो में हम सभी खंडों के बारे में एक एक करकी चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम हीट के बारे में बात करेंगे क्योंकि पानी को खौलाने के लिए हमें हीट की जरूरत होगी और यहाँ हीट हमें कोईले से मिलेगी यहाँ पर थोड़ा सा हमें कोईला नहीं चाहिए बहुत जादा मात्र में कोईले की जरूरत पड़ेगी क्योंकि अगर कोईला कम होगा, तो पावर प्लांट बंद हो जाएगा और पुरे सहर की बिजली गुल हो जाएगी तो इसलिए सभी पावर प्लांट अपने पास 1.5 मिलियन टन कोईला एक्स्टा रखते हैं जो की 40 दिन का स्टॉक होता है और यहाँ कोईला जहां रखा जाता है उसे हम कोल याड कहते हैं और यहाँ कोईला कोल हैंडलिंग डिपार्टमेंट को सौप दिया जाता है अगर हम स्टार्टिंग से बात करें तो सबसे पहले जमीन के अंदर बारूद के द्वारा ब्लास्ट किया जाता है और मिट्टी को हटा कर कोईले को बड़ी-बड़ी मसीनों के द्वारा निकाला जाता है और निकाले हुए कोईले को ट्रेन में लोड किया जाता है यहाँ पर लोड करने की प्रक्रिया अलग-अलग हो सकती है कहीं पर जेसी भी मसीन के द्वारा लोड किया जाता है कहाई पर बड़ी-बड़ी मसीनों के द्वारा भी लोड किया जाता है और ट्रेन में लोड किये गए कोईले को पावर प्लांट के अंदर भिजवा दिया जाता है जब हमारा ट्रेन के द्वारा कोईला पावर प्लांट के अंदर पहुच जाता है और power plant में ही एक unit होती है जिसे हम coal handling department कहते हैं coal handling department क्या करता है कि इस train में load कियेगे कोईले को नीचे निकलवा देता है जिसे coal yard कहते हैं और इसी coal yard से कोईले को conveyor built के द्वारा cracer machine तक ले जाया जाता है जहां पर machine कोईले के चोटे चोटे टुकडे कर देती है और अब उन चोटे चोटे टुकडों को पुना conveyor built के द्वारा powder बनाने के लिए बाउल मिल में भीजा जाता है जहां पर machine कोईले का powder बना देती है ताकि हमारा कोईला पूरी तरह से जल सके और राख कम बने और पूरे प्लांट का लगभग 50% एरिया कोल याड के पास ही होता है और या बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ होता है और अब बात करते हैं कोईला powder बन जाने के बाद अब अगली प्रोसेस क्या होती है अब अगली प्रोसेस होती है कोईले को जलाने की तो कोईले को वाइलर में डाल दिया जाता है वाइलर एक ऐसी मसीन होती है जिसके अंदर आग लगाया जाता है नेचे भटी में आग लगा कर किसी चीज को उपर रख कर उबालना ही वाइलर कहलाता है इस वाइलर मसीन में हम किसी भी बड़े कोईले को नहीं डालते बलकि उस कोईले को डालते हैं जो पावडर के रूप में होता है जब हम पावडर वाले कोईले को बाईलर में डालते हैं तो कोईला जलने लगता है जब बाईलर में कोईला जलता है तो कोईले के भारी कण जो होते हैं वो बाइलर के नीचे आ जाते हैं बाइलर के नीचे एक जाली लगी होती है और उसी जाली से छन कर कोईले के भारी कण राक के रूप में नीचे आ जाते हैं जिसका उपयोग सीमेंट बनाने या और किसी कारे में कर लिया जाता है और जो कोईले के हलके कड़ होते हैं वो बड़ी-बड़ी चिवनियों के द्वारा उपर निकाल दिये जाते हैं जब कोईला बाइलर में जलता है तो उसी जलते हुए कोईले के उपर पानी की पतली-पतली ट्यूब सोती है जिन में पानी भरा हुआ होता है जब बाईलर में आग जलती है तो ट्यूब में भरा हुआ पानी भी गर्म हो जाता है और स्ट्म बन जाता है अब इसी स्ट्म को बड़ी बड़ी pipeline के दोरा turbine तक ले जाया जाता है आपको बता दें कि टर्वाइन भी कई प्रकार की होते हैं जैसे लो प्रेसर टर्वाइन, हाई प्रेसर टर्वाइन, इंटरमेडियर टर्वाइन और जो स्टीम बनके रेडी है उस स्टीम को हाई प्रेसर के द्वारा टर्वाइन से गुजारा जाता है और जैसे ही high speed के द्वारा steam इस तर्वाइन से गुजरती है तो तर्वाइन गुमने लगती है और इस तर्वाइन से एक बहुत बड़ी साप्ट के द्वारा एक बहुत बड़ा generator connect होता है जब तर्वाइन गुमती है तो साप्ट भी गुमती है और साप्ट generator को गुमाती है तो जनरेटर जैसे ही घूमता है तो बिजली बनने लगती है तो जनरेटर के बारे में आपको पता ही होगा कि जनरेटर कैसे काम करता है तो देखिए क्या है कि आरिष्टेट नामक एक बेज्ञानिक थे उन्होंने कहा कि जब कोई high voltage का current जाएगा तो चुमक पैदा होगा तो चुमक से current पैदा क्यों नहीं हो सकता तो उन्होंने क्या कि दो चुमक की चेतर के बीच में एक बायर को high speed से नचाया तो उन्हें current मिल गया और उन्होंने एक सिधान्त दिया कि जब दो चुमक की बलरेखाओं के बीच में कोई conductor या कापर का बायर उसे काटेगा तो उसके अपने आप ही बिचली पैदा हो जाएगी current पैदा हो जाएगा तो इसी के सिधान्त पर हमारा generator भी कारिक करता है और इस generator के द्वारा जो बिचली बनती है उसे बड़े बड़े transformer को दे दी जाती है और ये बड़े बड़े transformer उसका voltage बढ़ा देते हैं और high line के द्वारा कई power house को दे देते हैं और power house में बिचली पहुच जाने के बाद हम सभी के घरों तक पहुचती है तो इस तरह से बड़े बड़े power plant में बिचली तयार की जाती है तो दोस्तों मैं उमेद करता हूँ कि आप लोगों को power plant में बिचली कैसे बनती है ये सारी process पता हो गई होगी तो चली मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद